Very good evening guys, Berlin this side. Welcome back to another learning video from TradeLikeBerlin. Tuesday market के लिए क्या इंपॉर्टेंट levels होंगे banknifty और nifty के लिए वो डिस्कस करने वाले हैं। मेरी क्या एक्सपेक्टेशंस है Finnifty एक्सपायरी से, मैं वो बताने वाला हूँ। मेरा क्या व्यू है, मेरे क्या लेवल्स हैं, कंप्लीटली एक्सप्लेन करने वाला हूँ। Let's begin the video guys. एक बार वीडियो में जंप करने से पहले एक क्विक रिव्यू ले लेते हैं भाई कि जो मंडे मार्केट के लिए आपको लेवल्स दिए थे क्या वो लेवल्स आपके काम आए, एक बार देख लेते हैं, then अपन कंटिन्यू करते हैं। Okay, so currently we are looking at NiftyBank. आज एक सौ बावन पॉइंट के आसपास डाउन क्लोज हुआ है, ठीक है। अब मार्केट कहाँ खुला? मार्केट खुला यहाँ पर। जो पहली कैंडल ही आपको बता दी होगी कि क्लोजिंग से रिजेक्शन मिल रहा है, आपको शॉर्ट कर देना चाहिए, ठीक है। अगर आपने शॉर्ट किया होगा, मार्केट कहाँ आके रुका है शॉर्ट होने के बाद? दिख रहा है ये लेवल यहाँ पर, यहाँ पे आके रुका है। That means आपको कितने पॉइंट मिले होंगे यहाँ पर, अगर आप कैलकुलेट करोगे तो लगभग लगभग आपको दो सौ अस्सी पॉइंट मिले होंगे। इतने पॉइंट तो चाहिए ही नहीं, fifty points is enough as a day trader. Try to capture at least fifty points, that's it. fifty points capture किया, अगर थर्टी भी किया है ना तो भी इनफ है। Okay, the thing is we have to go in a consistent way. ज़रूरी नहीं है कि आप सौ पॉइंट ट्रिक करो। The thing is thirty to fifty points दिन का टारगेट होना चाहिए। थर्टी पॉइंट्स भी टारगेट कर रहे हो, that is enough. आगे चल के सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटी इंक्रीज हो जाएगी और कुछ इंक्रीज नहीं होगा। Okay, we have to make a consistent income, understood. So अगर आपने यहाँ पर इस कैंडल को देखा होगा तो आपने सारे शॉर्ट्स एग्जिट कर दिए होंगे as per the price action. And market फिर कहाँ पे गया? वापस से मार्केट एक अप मूव लाया एंड मार्केट फिर क्लोज हुआ अपने रेंज के अंदर। That means ये जो पैनिक लेवल था वो ब्रेक डाउन नहीं हुआ। That means जो एक अच्छा खासा सपोर्ट था वो मार्केट उसको रेस्पेक्ट किया एंड मार्केट आज इनके बीच में ही खत्म हुआ, ठीक है। ये तो बात हो गई। नाउ कल के लिए जो लेवल्स हैं, that means Finnifty expiry के लिए क्या लेवल्स होंगे उनको नोट कर लेते हैं अपन। एंड आपको क्या क्या मिटाने की ज़रूरत है मैं एक बार बता देता हूँ। सबसे पहला लेवल जो है वो क्लोजिंग है, उसको मिटा दीजिए। ओके, एंड अब banknifty इस रेंज पर है, आपको दिख रहा होगा ये रेंज, ठीक है। अब सेम चीज़, एक चीज़ नोटिस करो, मार्केट ने यहाँ पर भी एक रेंज बनाई थी, then एक क्विक अपसाइड मूव आया था, ठीक है। एंड यहाँ पर भी नहीं, यहाँ पर भी देखो सेम चीज़ हुई है, एक रेंज बनाया है मार्केट ने and then quick up move आया है। That means may be ये जो पैटर्न है ये कंटिन्यू हो, बट मैं आपको वीडियो के बीच में एक ऐसा पैटर्न बताऊंगा जो आपको माइंड पे रखना है ट्यूसडे के लिए स्पेशली, ठीक है। उसको माइंड पे रखना, बनेगा पैसा अच्छे से, ठीक है। एक बार थोड़ा सा ये जो अपन ने ड्राइंग्स की हैं, जो गोदा है अपन ने, उनको मिटा लेते हैं। Good. Now the thing is, हमेशा की तरह एक जो लाइन है वो होनी चाहिए कहाँ पे, क्लोजिंग में होनी चाहिए। ओके, क्लोजिंग पे लाइन हो गई। अब भाई मेरे हिसाब से मार्केट कल फ्लैट ओपनिंग देगा या स्लाइट गैप अप ओपनिंग देगा। Flat to slight gap up opening होना चाहिए मेरे हिसाब से। दैट मीन्स मार्केट या तो यहाँ खुलना चाहिए या तो इस लेवल के आसपास खुलना चाहिए। अपना मेजर सपोर्ट क्या है? अपना मेजर सपोर्ट है ये लेवल। इसके नीचे पंद्रह मिनट के कैंडल क्लोज होगा, क्या करना है? शॉर्ट करना है, ठीक है। रिमेंबर वन थिंग गाइस, जो चीज़ को समझा रहा हूँ थोड़ा ध्यान से समझो कि इस लेवल पर मान के चलो ये कोई लेवल है, मैं हमेशा आपको एक चीज़ बताता हूँ, आपको इस चीज़ को हमेशा समझना है, ठीक है। अब यहाँ पर बेरिश कैंडल बन रहा है या यहाँ पर कुछ ऐसा कैंडल बन रहा है, ठीक है, तो ये चीज़ आपको रीड करना है, ये चीज़ आपको प्राइस रीड कराएगा, समझ रहे हो। तो ये चीज़ पे फोकस करना है। ये जो मेजर सपोर्ट है अपने, ठीक है, ये लेवल डाउन साइड के लिए, ये लेवल अप साइड के लिए, इन दोनों पर फोकस करना है। इसके नीचे मार्केट जाता है, शॉर्ट करना है, पहला टारगेट ये, इसके ऊपर मार्केट जाता है, पहला टारगेट ये। हालांकि ये काफ़ी ज़्यादा अप है, इसको छोड़ दो, मेरे हिसाब से मार्केट उतना जल्दी ऊपर नहीं जाएगा। मैं उसके लिए आपको एक लेवल देता हूँ, ठीक है। कहाँ पे मार्केट खुला था यार, यहाँ पर लगभग लगभग मार्केट खुला है, ओके, यहाँ पर मार्केट खुला है ना। जो अपसाइड लेवल है उसको आप अपग्रेड करके कर लीजिए ये, ओके। नाउ अब देखो कमेंट पड़ा ऊपर ने क्या था, छः बज के उनतीस मिनट में कौन सा लॉस होता है। भाई मेरे, मैं लाइव मार्केट में रील बनाने बैठूंगा, हाँ, कि क्या बोलते हैं, अपना काम करूंगा, क्या बोलूँ यार, एक तो आधा टाइम तो लोग सर दर्द कर देते हैं। चलिए फोकस करते हैं, ठीक है। नाउ अब ये लेवल्स का आप एक स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं फिर आपको क्विकली एक बार समझाऊंगा, देन उसके बाद अपन आगे कंटिन्यू करेंगे फिर nifty और nifty के लिए, ठीक है। One two three, I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा यहाँ पे। नाउ गाइस एक बार क्विकली समझा रहा हूँ, ध्यान से समझना। इसके ऊपर सीई बाय करना है, इसके नीचे पीई बाय करना है, ठीक है। एंड यहाँ पर प्राइस का, प्राइस को देखते रहना है कि प्राइस कैसे रिएक्ट कर रहा है, और कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें अगर ऐड करोगे तो एक ट्रेंड लाइन फॉर्म होती हुई दिख रही होगी आपको, ठीक है। तो इसको कुछ इस तरीके से बना लेना है, ठीक है। ये ट्रेंड लाइन एक फॉर्म हो रहा है यहाँ पर के, ठीक है। तो इसको आप कुछ इस तरीके से बना लेना, ठीक है। सो, ये चीज़ नोट कर लेना, ये इंपॉर्टेंट है। एंड uh, बाकी देखते हैं कल क्या होता है। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, अपन आगे बढ़ते हैं। अब भाई बढ़ लेते हैं nifty में। nifty क्या कर रहा है? nifty ने भी अपने लेवल्स की बहुत प्यार से रिस्पेक्ट की। यहाँ पे देखोगे आप मार्केट कहाँ खुला, देखो कितना प्यारा रिजेक्शन मिला है, देख रहा है इस लेवल को, ओके। यहाँ देखिए, थोड़ा जूम करता हूँ, कितना प्यारा रिजेक्शन दिख रहा है आपको यहाँ पे, ध्यान से देखो, दिख रहा है, शॉर्ट कर देना था। अब भाई अगर आप शॉर्ट करते यहाँ पर तो आपको कितने पॉइंट मिलते, 108 पॉइंट मिलते। nifty में 30 पॉइंट इनफ होते हैं, 50 का लॉट होता है, ठीक है। So the thing is start doing, एक लॉट से करो बट करो, ठीक है। इतना लॉट लेने का ज़रूरत नहीं है कि भाई होल्ड ही ना कर पाओ, होल्ड करना सीखना है, समझ रहे हो। चलिए अब nifty के लिए लेवल्स दे देते हैं आपको। तो सबसे पहले तो ये जो लेवल है इसको आप मिटा लीजिए, एंड then उसके बाद इस लेवल को भी मिटा लीजिए, क्लोजिंग पे रख लीजिए कुछ एक ऐसा मार्क, ओके, एंड then उसके बाद जो एक सबसे पहला लेवल रहेगा, ठीक है, ये लेवल रहेगा, ठीक है। I know मैंने उसी लेवल को मार्क कर दिया है, बट मैं फ्रेश लेवल जैसे दिखते हैं मेरे को तो मैं वो मार्क करता हूँ, ठीक है। आप अपसाइड के लिए लेवल नोट कर लीजिए, मैं डाउन साइड के लिए कुछ और लेवल्स ऐड कर रहा हूँ, ओके। ओके, सो एक चीज़ यहाँ पे देख लेते हैं, फिबोनाची का जो लास्ट स्विंग है उसके हिसाब से जो 0.5 का एरिया है वो ब्रेक डाउन हो चुका है, ओके। अपन ले लेते हैं 0.618 एरिया को एज अ लेवल। चलिए अब ये जो लेवल्स हैं ये हो गया है आपका एक लेवल्स का चार्ट रेडी। आप इनका स्क्रीनशॉट लीजिए, then मैं आगे कंटिन्यू करता हूँ, ओके। 1 2 3, आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब दिमाग में रखने वाली बात क्या है भाई, मार्केट अगर ऊपर खुलता है क्लोजिंग पर वेट करना है, 15 मिनट की कैंडल क्लोज होती है, पहला टारगेट ये लेवल होगा। 15 मिनट की कैंडल से अगर रिजेक्शन मिलता है तो टारगेट पहला ये होगा, ठीक है। समझ लो इतना सा बात को, इतना इनफ है। कल Finnifty का एक्सपायरी है, मे बी मार्केट एक रेंज में घूम सकता है। Finnifty के लिए भी जो लेवल्स है मैं दे देता हूँ, नोट कर लो फटाफट। Finnifty, ओके, चलिए सबसे पहला मार्क क्लोजिंग में, ओके। दूसरा जो लेवल है वो कहाँ है, यहाँ दे सकते हैं। चलिए इसके नीचे शॉर्ट कीजिएगा, दूसरा लेवल हो गया। एंड जो तीसरा लेवल है वो रहेगा आपका ये। ये Finnifty के लिए लेवल्स रेडी हो गए, okay. Now the thing is, remember one thing, market इसके ऊपर खुलेगा, सिंपल सी चीज़ है, अगर खुलता है तो फ्लैट ओपनिंग होती है, तो इसके नीचे 15 मिनट के कैंडल का वेट करना है। 15 मिनट के कैंडल अगर क्लोज होता है तो फिर उसके बाद इसके नीचे पीई, उसके ऊपर CE, okay. That's it, this is the range and let's see कल क्या होता है गाइस। सेम लेवल्स के साथ कल मिलते हैं आपको, ओके। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए। And just want to say stick with TradeLikeBerlin, together we have to go a long way. जाते जाते एक और लेवल ले जाओ एज अ प्रसाद, ओके, वेट, ओके, एक एक्स्ट्रा लेवल भी नोट कर लीजिए।
चलिए ये हो गया, बात ख़त्म। Okay, so we are ready with the levels. Now we are closing the video. Take a screenshot and bye-bye. Take care. Have a good day. Again, I'm repeating, together we have to go a long way. Bye-bye guys. Take care and have a good day. Okay.